Our channel fantasy fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं India vs Australia 5th T20 I match जो खेला जाएगा बेंगलुरु में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आने वाला है। तो सबसे पहले अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पे जरूर जुड़ जाइएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के। रेगुलर वीडियोस आपके लिए आ रही हैं, सो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो अगर हम बात करें वेन्यू की, सो चिन्नास्वामी स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। अभी तक जो यहाँ पर जो सात मैचेस खेले गए टी ट्वेंटी के इंटरनेशनल मैचेस, उसमें चेजिंग टीम का बोलबाला रहा है, क्योंकि पांच मैचेस जो है वो चेजिंग टीम ने जीते हैं और एवरेज जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर है वो 155 का रहा है। इस सीजन में काफी ज्यादा मैचेस हाई स्कोरिंग हुए हैं और इस मैच में भी आप एक्सपेक्ट करिएगा कि रन बनने वाले हैं। चिन्नास्वामी में बॉल ट्रेवल करती है तो लंबे छक्के लगते हैं, तो यहाँ पर जो भी टीम पहले बैटिंग करती है मुझे लगता है एक सौ अस्सी का स्कोर जो है वो खड़ा करने वाली है। बात करते हैं दोनों टीम्स की प्लेइंग 11 की। सो India की तरफ से चेंजेस हो सकते हैं। यहाँ पर जो है वॉशिंगटन सुंदर को लाया जा सकता है, उनको मौका मिल सकता है अक्षर पटेल की जगह, क्योंकि India ऑलरेडी सीरीज जीत चुकी है, तो जो बेंच प्लेयर्स हैं उनको मौका टीम दे सकती है। तो वहीं पर जो है रिंकू सिंह की जगह टीम चाहे तो शिवम दुबे को चांस दे सकती है इस मैच में। वहीं अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, तो यहाँ पर एक चेंज हो सकता है क्योंकि स्पिनर्स जो है बहुत अच्छा नहीं करते चिन्नास्वामी में, तो यहाँ पर जो है ग्रीन की जगह जो है एलिस या रिचर्डसन में से कोई एक खेल सकता है। इस मैच में होने वाला है एक लाख रुपए का free giveaway, daily free giveaway होते हैं विजन 11 ऐप पे। कबड्डी में भी एक करोड़ का लीडर बोर्ड भी चल रहा है, तो अगर आपका विजन 11 ऐप नहीं है तो डाउनलोड कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। FORTUNE REFER CODE है F O R T U N E, इसके थ्रू डाउनलोड कर लेना, आपको साइन अप bonus भी मिल जाएगा। तो पहले बात कर लेते हैं टीम India की। सो India की तरफ से ओपन करेंगे जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़। जायसवाल इंपॉर्टेंट है, कैप्टन वाइस कैप्टन की भी चॉइस है, बैटिंग ट्रैक रहने वाला है चिन्नास्वामी में, तो एक अच्छी चॉइस रहेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन की रन करने चाहिए, लेकिन थोड़ा इनका रिस्क ये रहता है कि ना ये थोड़ा विकेट खुद थ्रो कर देते हैं, बॉल उतनी अच्छी नहीं होती, अदरवाइज ये प्लेयर बहुत टैलेंटेड है, मुझे लगता है कल के मैच में अच्छा करना चाहिए, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस अच्छी रहने वाली है। ऋतुराज गायकवाड़ की सीरीज काफी अच्छी चल रही है, पहले मैच में रन आउट हो गए थे, उसके बाद से शतक भी लगाया, सतासी पॉइंट पैंतालीस पॉइंट, तो अच्छा कर रहे हैं, तो एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहते हैं। लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के अगेंस्ट फंसते हैं, लेकिन चिन्नास्वामी में तो मुझे लगता है अच्छा कर लेना चाहिए। श्रेयस अय्यर लास्ट मैच खेले थे, लेकिन लास्ट मैच में फ्लॉप हो गए थे, काफी लोगों ने कैप्टन वाइस कैप्टन किया था इनको, बट ये लास्ट मैच फ्लॉप हो गए थे, बट कल के मैच में अच्छा कर सकते हैं, तो बैटिंग फर्स्ट करते हुए कैप्टन वाइस कैप्टन India का टॉप थ्री काफी अच्छा रहने वाला है। Surya Kumar Yadav second down batting करेंगे, लास्ट मैच में फ्लॉप हुए बट स्टिल बैटिंग फर्स्ट करते हुए इंपॉर्टेंट पिक है।
और चेजिंग के टाइम पे एक बार को ड्रॉप किया जा सकता है, बट बैटिंग फर्स्ट करते हुए तो मस्ट हैव पिक आपके लिए बन जाते हैं। रिंकू सिंह कमाल की फॉर्म में और कमाल ही कर रहा है, जब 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 जितना मौका मिलता है बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रहती है। लास्ट मैच में भी छियासठ पॉइंट देकर आ रहे हैं, खेलते हैं तो बैटिंग फर्स्ट करते हुए ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। शिवम दुबे भी खेलते हैं तो ग्रैंड लीग में ट्राई किए जा सकते हैं। जितेश शर्मा है, यहाँ पर जो है अच्छा प्लेयर है, लास्ट में हमें छप्पन पॉइंट दिए क्योंकि कीपिंग के भी पॉइंट्स देता है, तो विकेट कीपिंग सेक्शन में ना आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक साबित हो सकते हैं। और अगर शिवम दुबे खेलते हैं तो हो सकता है शिवम दुबे से ऊपर भी इनका नंबर लग सकता है अगर जो है पहले बैटिंग आ जाती है, तो इस चीज का ध्यान रखना है। जितेश शर्मा एक risky wicket picking wicket keeping pick आपके लिए बन सकती है स्मॉल लीग में। फिर आएंगे अक्षर पटेल, लास्ट मैच में कमाल किया, विकेट्स निकाले तीन, तो अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन स्पिनर्स को उतनी मदद नहीं है, बट स्टिल ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट अच्छा कर सकते हैं, खेलते हैं और ट्राई कर सकते हो। वॉशिंगटन सुंदर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेते हैं, खेलते हैं तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। दीपक चहर लास्ट मैच खेले और दो विकेट्स निकाल लिए, इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि विकेट्स निकाल सकता है ये खिलाड़ी, प्लस लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी आपको करके दे देता है, तो बॉलिंग फर्स्ट करते हुए मेरे हिसाब से एक अच्छी पिक रहेंगे। रवि बिश्नोई लगभग हर मैच में पॉइंट्स दे रहे हैं, सैंतालीस, सत्तर, इक्यानवे, इकतीस, तो हर मैच में विकेट निकालते हैं, तो एक मस्ट हैव पिक रहेगी India की तरफ से बॉलिंग करते हुए। फिर यहाँ पर आएंगे आवेश खान। आवेश खान लास्ट मैच में एक विकेट निकाला, उससे पहले एक विकेट, उससे पहले एक विकेट, उससे पहले कोई विकेट नहीं। आ, तो आवेश खान ना सेकंड इनिंग्स में ज्यादा अच्छी बॉलिंग करते हैं, तो India अगर बाद में बॉलिंग कर रही है तो रिस्क लेना हो तो आवेश खान को ट्राई कर सकते हैं। मुकेश है, ज्यादा कुछ खास नहीं रहा है, लेकिन जो है ये खिलाड़ी ना डेथ में बॉलिंग करता है, तो अगर India पहले बॉलिंग करती है तो वहां पर ये विकेट्स निकाल सकता है, तो बॉलिंग फर्स्ट करते हुए रिस्क लेकर जो है मुकेश को आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें, आवेश है और मुकेश है। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें, जायसवाल है, गायकवाड़ है, सूर्य है, यहाँ पर जो है अय्यर, बिश्नोई, दीपक चाहर और अक्षर पटेल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बात करते हैं टीम ऑस्ट्रेलिया की। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना है। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की, तो फिलिपी ओपन करेंगे ट्रेविस हेड के साथ। फिलिपी लास्ट मैच में बीसी पॉइंट्स देकर आ रहे हैं, जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन प्लेयर अच्छा है और क्योंकि जो दोनों विकेट कीपर हैं उनके विकेट कीपिंग का जो एडवांटेज है तो वो नीचे बैटिंग करते हैं और इनका सिलेक्शन जॉश फिलिपी का कम होगा, चिन्ना स्वामी में अच्छा कर सकते हैं, तो एक रिस्की पिक आपके लिए जॉश फिलिपी स्मॉल लीग के लिए बन सकती है। फिर यहाँ पर ट्रेविस हेड, ट्रेविस हेड मेरे हिसाब से मस्ट हैव पिक रहेंगे बेंगलुरु में। दोनों मैच में अच्छे पॉइंट्स दिए हैं, तो वाइस कैप्टन की एक अच्छी choice, even captain grand league के लिए अच्छी चॉइस बनते हैं ट्रेविस हेड। बेन मैकडरमोट है, अच्छा खिलाड़ी है, लास्ट मैच में बत्तीस पॉइंट्स दिए थे, आ, लेकिन ये प्लेयर ऐसा है जो इनिंग्स बिल्ड करके अच्छा कर सकता है, तो वन डाउन खेलता है तो ट्राई जरूर कर सकते हैं। Aaron Hardie must have pick रहने वाले हैं स्मॉल लीग में, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देते हैं, बैटिंग आने के भी पूरे चांस है क्योंकि सेकंड डाउन बैटिंग कर रहे हैं और तीन से चार ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो आपके लिए इवन कैप्टन वाइस कैप्टन की भी चॉइस रहने वाली है एरोन हार्डी स्मॉल लीग में। फिर आएंगे टिम डेविड।
अच्छा करना चाहिए, लेकिन ये सीरीज उतनी अच्छी नहीं है, नहीं गई है जितनी ये आमतौर पर जाती है इनके मैचेस। तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में हल्के रिस्की रहेंगे, बट प्लेयर बहुत अच्छे हैं और थर्ड डाउन बैटिंग कर रहे हैं, तो भाई यहाँ पर एक अच्छी पिक है बैटिंग फर्स्ट करते हुए। मैथ्यू शॉर्ट है, वैसे ही अच्छे ओपनर है, लेकिन अब क्योंकि नीचे खिलाया जा रहा है, एक आधा ओवर आपको करके देंगे और हर मैच में ठीक ठाक पॉइंट्स हैं, तीस, बत्तीस, तिरपन, तो स्मॉल लीग में एज नॉर्मल प्लेयर ट्राई किए जा सकते हैं, रिस्क लगता है तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। मैथ्यू वेड India के अगेंस्ट लगातार पॉइंट्स दे रहे हैं, प्लस विकेट कीपिंग सेक्शन में है और विकेट कीपिंग कर रहे हैं, तो एक सेफ पिक बन जाती है स्मॉल लीग में। अगर बट रिस्क लेना है तो फिलिपी, बट अगर थोड़ा सेफ खेलना है तो एक वेड अच्छी पिक आपके लिए बन सकते हैं। ग्रीन है, खेलते हैं तो ओनली फॉर ग्रैंड लीग, लेकिन यहाँ पर नेथन एलिस खेल जाते हैं तो मस्ट हैव हो जाएंगे स्मॉल लीग में। केन रिचर्डसन भी एक अच्छी पिक बन सकते हैं अगर खेलते हुए नजर आते हैं तो। बेन ड्वार्शियस लास्ट मैच में तीन विकेट निकाले, एंड वाला जो ओवर था उसमें इन्हें दो विकेट मिल गए थे। सो अगर पहले बॉलिंग आती है, ठीक है ना, बॉलिंग फर्स्ट करते हुए, क्योंकि डेथ में बॉलिंग करेंगे तो इनको रख सकते हो, बाद में बॉलिंग आती है तो ड्रॉप किए जा सकते हैं। जेसन बेरेंडॉफ हर मैच में विकेट्स निकाल रहे हैं तो एक तरीके से मस्ट हैव पिक बन जाते हैं स्मॉल लीग में। फिर आएंगे तनवीर सांगा, लास्ट मैच में दो विकेट्स निकाल कर आ रहे हैं, आ, लेकिन चिन्ना स्वामी में उतना रिकमेंड नहीं करूंगा, ग्रैंड लीग में ज्यादा फोकस करेंगे। अब बात करते हैं डेथ बॉलिंग की, तो ड्वार्शियस हैं और बेरेंडॉफ हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें, हेड है, हार्डी है, वेड है, ड्वार्शियस और Behrendorff. Small league captain vice captain की बात करें तो गायकवाड़ अच्छे ऑप्शन है, ट्रेविस हेड अच्छे ऑप्शन है, जायसवाल और हार्डी। ग्रैंड लीग में श्रेयस अय्यर को ट्राई कर लेना, बेन मैकडर्मोट को ट्राई कर लेना, फिलिपी और जायसवाल को आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। चलिए अब क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग सेक्शन में काफी अच्छे ऑप्शन है, वेड है, फिलिपी है, जितेश शर्मा है, तीनों को ट्राई किया जा सकता है।
टीम की टीम।
मैंने अभी के लिए यहाँ पर फिलिपी को लिया है, लेकिन बैटिंग फर्स्ट करते हुए जितेश को ट्राई कर सकते हो और यहाँ पर सेफ खेलना है तो वेड का भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। बैटिंग सेक्शन में हेड को लिया, गायकवाड़, जायसवाल, ईशान, यहाँ पर जो है अय्यर और सूर्य कुमार यादव, पांचों को मैंने अपनी टीम में रखा है स्मॉल लीग में। रिंकू को जो है बेन मैकडर्मोट को स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो, रिंकू को ग्रैंड लीग में, टिम डेविड को भी आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर मैंने जो है हार्डी को लिया है, अक्षर पटेल खेलते हैं सो ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर वॉशिंगटन सुंदर खेलते हैं, दुबे खेलते हैं, उनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। शॉर्ट को रिस्क लेना है तो ट्राई किया जा सकता है। बॉलिंग सेक्शन में बिश्नोई को लिया है, बेरेंडॉफ को लिया है, दीपक चाहर को लिया है। लास्ट पिक में अगर यहाँ पर जो है एलिस खेलते हैं तो उनको रखूंगा, लेकिन अभी के लिए ड्वार्शियस को रखा है। तो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। सो कैप्टन जो है मैंने इस मैच में यहाँ पर जो है जायसवाल को किया है, वाइस कैप्टन जो है मैंने ट्रेविस हेड को किया है। तो ये रहेगी हमारी स्मॉल लीग की टीम। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो दो टीम्स क्रिएट करी है मैंने आपके लिए। टीम वन की बात करें सो गायकवाड़ को कैप्टन किया, यहाँ पर जो है गायकवाड़ को कैप्टन किया और श्रेयस अय्यर को जो है हमने वाइस कैप्टन किया हुआ है इस टीम में। टीम टू की अगर हम बात करें सो ट्रेविस हेड को कैप्टन किया, ऑस्ट्रेलिया के फेवर में ये कॉम्बिनेशन बनाया, वाइस कैप्टन जो है हमने हार्डी को रखा हुआ है। तो आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से best choice captain vice captain कौन होने वाली है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best guys.